नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। साथ ही साथ दोस्तों पूरी उम्मीद है कि आप हमारी वीडियोस को पूरा देख रहे होंगे और यहां से मिलने वाले डीप analysis और बेस्ट prediction जिसकी दम पर आप शानदार विनिंग कॉम्बिनेशन सेट कर पा रहे होंगे। और दोस्तों साथ ही साथ पूरी उम्मीद यह भी है कि आप अभी तक लास्ट मुकाबले जो खेले गए हैं दोस्तों उनमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपका रहा होगा और अच्छी विनिंग आपने वहाँ से की होगी, क्योंकि दोस्तों हमारे द्वारा यहाँ पर सबसे ज़्यादा t10 मैचों को कवर किया जाता है जिनकी जानकारी दोस्तों और कहीं पर ज़्यादा नहीं मिल पाती है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में एक बार फिर आपके लिए लेकर आए हैं पाँच हज़ार रुपये का प्राइज मनी। दोस्तों तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो में अंत तक आप बने रहिएगा और दोस्तों प्राइज मनी आप जीतने के हकदार बनिएगा। और दोस्तों साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और ख़ास करके दोस्तों t10 मुकाबलों को आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से कवर कर सकें। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इटली और स्पेन के बीच होने वाले मुकाबले के बारे में। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है dream 11 ecc t10 tournament का चैंपियन वीक चल रहा है, यानी कि दोस्तों जो जो मैच इनके बीच में हो रहे हैं ना, आपको बता दें ग्रुप तीन थे, इनमें ए बी और सी इनके लीग स्टेज के मुकाबले ख़त्म हो चुके हैं और लीग स्टेज में हर टीम ने यहाँ पर आठ आठ मुकाबले खेले हैं। और दोस्तों कल से यानी कि दोस्तों चार तारीख से चैंपियंस लीग चालू हो गई थी, यानी चैंपियनशिप वीक जो चलने वाला था वो चालू हो गया था और इसमें इन दोनों ही टीमों ने अपने दो दो मुकाबले खेल भी लिए हैं दोस्तों। और बात करें यदि दोनों ही टीमों के अब तक के टूर्नामेंट सफर के बारे में, तो इटली ने अपने ग्रुप यानी कि सी में रहते हुए आठ मुकाबलों में चार मुकाबले जीते और दोस्तों चार मुकाबले हारे। यही कारण रहा ये ग्रुप सी के पॉइंट्स टेबल में तीसरे नंबर पर रहे। और बात करें यदि स्पेन की, तो इन्होंने ग्रुप ए के ग्रुप ए में रहते हुए आठ मुकाबले खेले, पांच मुकाबले इन्होंने जीते और तीन मुकाबलों में इन्हें हार मिली। और यही कारण रहा कि दोस्तों ये अपने ग्रुप ए की टेबल रैंकिंग में पहले नंबर पर रहे। और यदि बात करें चैंपियंस वीक के मुकाबलों के बारे में, तो दोस्तों जो कल ही खेले गए इनके द्वारा, वो इटली ने दो मुकाबले खेले और दोस्तों स्पेन ने भी दो ही मुकाबले खेले और दोनों की दोनों की टीमें दोस्तों बिल्कुल भी परफॉर्मेंस अच्छा नहीं कर पाई और दोनों ही टीमें लास्ट के दोनों मुकाबले ये हार चुके हैं। दोस्तों बात करें यदि स्पेन की, तो स्पेन ग्रुप ए में नंबर वन पर रही, लेकिन आप अगर कल के मुकाबलों की बात करें तो वहाँ पर दोस्तों पहले मुकाबले में 85 रन पर आठ विकेट इनके गिर चुके थे और दोस्तों इसके बाद जो अगला मुकाबला हुआ उसमें मात्र 38 रन पर यह टीम ऑल आउट हो गई थी।
लेकिन दोस्तों ग्रुप मुकाबलों में काफ़ी शानदार ये खेली है, तो आप इसको बिल्कुल भी कम मत आंकिएगा। दोस्तों अब बात करते हैं हमें हेड टू हेड और ग्रैंड लीग में किस प्रकार के प्लेयर पर फोकस करना है और किस प्लेयर को हमें दोस्तों यहाँ से ड्रॉप करना है। सबसे पहले बात करते हैं अपन विकेट कीपरिंग के सेक्शन से। दोस्तों यहाँ पर आपको पहला प्लेयर दिख रहा है स्पेन का, जिसका नाम है आवेश अहमद। दोस्तों टीम के लिए इन्होंने ओपन अभी तक किया है। और बात करें ग्रुप मुकाबले और चैंपियनशिप वीक, यानी सभी मुकाबलों को इस टूर्नामेंट में मिलाकर 12 मुकाबले इन्होंने खेले हैं और 179 रन इनके बल्ले से निकले हैं। इनमें दोस्तों 45 रन की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। और बात करें पिछले लगातार इनके द्वारा पाँच मुकाबले जो खेले गए उनके बारे में, तो दोस्तों पिछले ही मुकाबले में दो रन इनके बल्ले से निकले थे, उससे पहले सात रन इनके बल्ले से निकले थे, क्योंकि स्पेन की टीम दोस्तों कुछ खास नहीं कर पाई और दोस्तों उनमें इनके इनके बल्ले से भी रन नहीं निकले। हालांकि इससे पहले बात करें तो उनतीस रन इनके बल्ले से निकले, उससे पहले दोस्तों तेरह रन इनके बल्ले से निकले। यानी कि दोस्तों उम्मीद पूरी है आज जो भी दोस्तों मैच होगा उसमें ये परफॉर्मेंस अच्छा करने वाले हैं। दोस्तों इसके बाद यदि बात करें अपन निसार अहमद के बारे में, तो इटली के लिए ये ओपन करने आते हैं। और बात करें तो अब तक 11 मुकाबले इनके द्वारा खेले गए हैं, इनमें एक सौ इक्यासी रन इनके बल्ले से निकल चुके हैं, इनमें इक्यावन रन की सर्वश्रेष्ठ पारी है। पिछले मुकाबले में 11, उससे पहले 6 दोस्तों, उससे पहले जो इक्यावन रन निकले थे वो इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी थी। उससे पहले 100 और उससे पहले उससे पहले 16, उससे पहले 18 और उससे पहले 44 रन की पारी इनके बल्ले से निकल चुकी है। वहीं अगर बात करें दोस्तों हसन अहमद के बारे में, चौथे नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं और अब तक अपने द्वारा खेले गए 11 मुकाबलों में 113 रन इनके बल्ले से निकले हैं, इनमें 25 रन की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। और यदि दोस्तों आप हेड टू हेड की टीम लगा रहे हैं तो आप 100% ऑलराउंडर चार उठाने वाले हैं, तीन बल्लेबाज और तीन बॉलर आप यहाँ से उठाएंगे। इसके बाद विकेट कीपरिंग में मात्र हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है। तो दोस्तों यदि आप इसी कॉम्बिनेशन के साथ बनाओगे तो निश्चित तौर पर दोस्तों आप आसानी से हेड टू हेड टीम जीत सकते हो। वहीं ग्रैंड लीग में दोस्तों बात करें, जैसा कि दोनों ही बल्लेबाज ओपन कर रहे हैं तो आप वन बाई वन प्लेयर पर चांस आराम से ले सकते हैं। और दोस्तों आप चाहो तो यहाँ से दो प्लेयर खिलाकर आप ऑलराउंडर से एक प्लेयर कम भी कर सकते हैं। ये बताया दोस्तों हमने ग्रैंड लीग के लिए। और दोस्तों थोड़ा सा पिच रिपोर्ट के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ पर जो पिच रिपोर्ट हम आपको बता रहे हैं वो इसलिए याद आ गया क्योंकि दोस्तों जो पहले के जो पिच रिपोर्ट थे ना उनमें अभी तक पिच रिपोर्ट के हिसाब से काम चल रहा था, लेकिन दोस्तों जो पिछले कल के मुकाबले देखे गए, यानी दोस्तों कल काफ़ी ज़्यादा आज दो दो मुकाबले हर टीम ने खेले, यानी कि चार मुकाबले कल हुए थे और चारों मुकाबलों में दोस्तों देखा गया टॉस जीतने वाले कप्तान ने बॉलिंग वहां पर चूज करी। जो जो भी कप्तान ने टॉस जीता वहां पर उस, उसने बॉलिंग चूज करी, लेकिन मैच जो भी टीम जीती दोस्तों पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम वहां पर मैच जीती और दोस्तों काफ़ी बड़े बड़े अंतर से वे मुकाबला जीते हैं। यानी कि दोस्तों अपन कह सकते हैं टॉस जीतने वाला कप्तान यहाँ पर आज बैटिंग करने का फैसला ले सकता है। और दोस्तों यानी पहले बैटिंग अगर जिसकी होती है तो स्कोर भी आपको काफ़ी बड़ा दिखने वाला है। इसके अलावा अब अपन बात कर रहे हैं बल्लेबाजी की। बल्लेबाजी में बात करें, यहाँ पर आपको स्पेन के एक प्लेयर दिख रहा है जिनका नाम है हमजा सैलाम, हमजा हमजा सलीम। 88% लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। अभी तक इनके द्वारा खेले गए इस टूर्नामेंट में 12 मुकाबले खेले हैं, 240 रन इनके बल्ले से निकले हैं, इनमें पैंसठ रन की सर्वश्रेष्ठ पारी है। हालांकि दोस्तों 12 मैचों में इन्होंने 3 ओवर भी फेंके हैं, वहां पर इन्हें एक ही विकेट मिला है। तो बॉलिंग परफॉर्मेंस हम नहीं देख रहे हैं क्योंकि 3 ही ओवर 12 मैचों में इन्होंने फेंके हैं। और बात करें पिछले मुकाबले में एक रन पर ये आउट हुए थे, उससे पहले 13 और दोस्तों उससे पहले इनके बल्ले से 65, 22 और दोस्तों 14 रन इनके, यानी दोस्तों पिछले स्पेन के दोनों मैचों को यदि सब हम अगर ड्रॉप करते हैं तो इससे पहले इनके बल्ले से काफ़ी अच्छे रन निकले हैं। इसके अलावा स्पेन के ही एक और प्लेयर यासिर अली की यहाँ बात करें, 30% लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। इनके द्वारा 10 ही मुकाबले इस टूर्नामेंट में खेले गए हैं। यहाँ पर दोस्तों 92 रन इनके बल्ले से टोटल निकले हैं। और बात करें सर्वश्रेष्ठ स्कोर के बारे में तो ये 31 रन निकला है, जो कि दोस्तों पिछले ही मुकाबले में आया है जब टीम ने 85 रन बनाए थे। 31 रन <clears throat> पिछले ही मुकाबले में बने हैं, उससे पहले 2, उससे पहले 7, यानी दोस्तों उससे पहले 13 और 17, उससे पहले इनके बल्ले से कोई ज़्यादा स्कोर नहीं है, लेकिन पिछले मुकाबले में 31 रन इनके बल्ले से निकले थे। और बात करें दोस्तों दोनों ही बल्लेबाजों के बैटिंग ऑर्डर के बारे में तो हमजा सलीम पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने आते हैं और यासिर अली ने लास्ट मुकाबले में ओपन किया था। दोस्तों इससे पहले भी ये ओपन कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले मुकाबले ये नहीं खेले थे, दो मुकाबले ये नहीं खेले हैं। बाकी दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर ओपनिंग करने ही ये आ रहे हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों क्रिस्टियानो मुनाज मिल्स के बारे में, चौथे नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आ रहे हैं। हालांकि बल्ले से ज़्यादा रन नहीं निकले हैं, 12 मैचों में 83 रन निकले हैं, इनमें 42 रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। और दोस्तों बैटिंग भी बता दें तो चौथे नंबर पर ये करने आ रहे हैं और हमें तीन बल्लेबाजों को यहाँ से उठाना है तो उनमें हम इन्हें आसानी से ड्रॉप कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें अपन जैक पर जैक परमन के बारे में, तीसरे नंबर यानी कि फर्स्ट डाउन ये बैटिंग करने आ रहे हैं और 12 मैचों में एक सौ नवासी यानी कि लगभग लगभग 190 रन ये बना चुके हैं, इनमें 46 रन की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। पिछले मुकाबले को छोड़ दें तो उससे पहले दोस्तों पिछले दो मुकाबलों को छोड़े जिनमें 4 और 1 रन इनके बल्ले से निकले थे, उससे पहले दोस्तों 38 रन, 25 और 18 रन यानी कंटिन्यूसली इन्होंने रन बनाकर टीम के लिए दिए हैं। इसके अलावा दोस्तों इटली के बल्लेबाज के बारे में बात करें, यहाँ पर अहमद खान सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं। 15% लोगों ने सेलेक्ट किया है क्योंकि ये प्लेयर छठवें नंबर पर बैटिंग करने आता है। और बात करें तो 12 मुकाबलों में 70 रन इनके बल्ले से निकल चुके हैं, यानी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा रन है नहीं, लेकिन वहीं अगर बात करें 12 मुकाबलों में 10 ओवर ये फेंक चुके हैं और 3 विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं, यानी कि पर मैच में एक ओवर लगभग लगभग इनका फिक्स रहता है। पार्ट टाइम बॉलिंग के तौर पर दोस्तों ये बॉलिंग करते हैं, लेकिन पिछले दो मुकाबले जो कि चैंपियनशिप वीक के खेले गए हैं उसमें इन्होंने बॉलिंग नहीं की है। <clears throat> इसके अलावा बात करें दोस्तों इमरान शेख के बारे में, 12% लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। दोस्तों नवे नंबर पर ये बैटिंग करने आ रहे हैं, यानी बैटिंग में इतना कोई खास परफॉर्मेंस इनका नहीं है। दोस्तों नवे नहीं, माफ़ करें, 9 ओवर इन्होंने फेंके हैं। 9 ओवर फेंकने के बाद दोस्तों विकेट कोई नहीं मिला, बल्लेबाजी करने आ रहे हैं दोस्तों ये छठवें नंबर पर। छठवें नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आ रहे हैं और पिछले दो मुकाबलों में इन्होंने चौथे नंबर पर बल्लेबाजी की है और 12 मुकाबलों में 102 रन इनके बल्ले से निकले हैं और 34 रन इनका हाईएस्ट है। और वहीं आपको बता दें दोस्तों 12 मुकाबलों में 4 मुकाबलों में ये नॉट आउट लौट कर भी आए हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों दमित कौशला के बारे में, लगभग नब्बे परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है, लेकिन आपको बता दें बल्ले से इनके ज़्यादा रन नहीं हैं। लेकिन बॉलिंग की बात करें तो 11 मुकाबलों में पाँच में पाँच मैचों में इन्होंने बॉलिंग की है, वहाँ पर 9 ओवर इन्होंने फेंके हैं और दोस्तों 5 विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं। यानी 11 मैचों में पाँच, पाँच, ग्यारह मैच खेले हैं, 5 इनिंग में इन्होंने बॉलिंग की है। यानी दोस्तों बॉलिंग कर रहे हैं तो आप देखिएगा बिल्कुल पूरे स्पेल फेंक कर जा रहे हैं और नहीं कर रहे तो एक भी ओवर ये नहीं फेंकते हैं। वहीं बैटिंग की बात करें तो अपने द्वारा खेले गए 11 मुकाबलों में मात्र 26 रन ही इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों अब यदि बात करें अपन सिमरत सिंह के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी कम परफॉर्मेंस इनका है। 9 मैचों में मात्र 40 रन इनके बल्ले से निकले हैं, जिनमें दोस्तों 19 रन की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है, जो कि दोस्तों 19 रन इन्होंने दो मुकाबले जो खेले थे ना उनमें पहले मुकाबले में बनाए थे। तो दोस्तों आप इन्हें ड्रॉप भी कर सकते हैं। तीन बल्लेबाज दोस्तों अपन को लेना है। यहाँ से हम लगभग लगभग सात से आठ प्लेयरों के बारे में बात कर चुके हैं, आप आसानी से यहाँ से पिक कर सकते हैं। अब बात करें दोस्तों ऑलराउंडर्स के बारे में, लेकिन उससे पहले दोस्तों जो पाँच हज़ार रुपये का प्राइज मनी हम आपके लिए लेकर आए हैं उससे उस पर बात करते हैं। हम यहाँ से दो क्वेश्चन पूछते हैं, आपको दोनों क्वेश्चन के सही सही आंसर देने होते हैं। तो दोस्तों उनमें पहला क्वेश्चन आपके सामने है, पहली इनिंग का दूसरा विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है? पहली इनिंग का दूसरा विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है? वहीं दोस्तों दूसरा क्वेश्चन ये है, सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है? सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है? दोस्तों आंसर देने से पहले एक बार फॉर्मेट को समझ लीजिए, किस फॉर्मेट के आधार पर आपको आंसर करना है। तो आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, Fantasy Winning 11 आपको यहाँ पर लिखना है, जो कि हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है। इसके बाद दोस्तों आपको लिखना है Italy vs spain, जो कि दोस्तों आज का मैच है। और बात करें एक नंबर डालना है, आंसर कर देना है। इसके बाद दो नंबर डालना है, आंसर कर देना है। इस सरल से फॉर्मेट के साथ आपको आंसर करना है। इसके अलावा छोटी-छोटी सावधानियां हैं दोस्तों। पहली सावधानी कि आपको वीडियो में एक ही कमेंट करना है, आंसर से संबंधित आपको एक ही कमेंट करना है। इसके अलावा दोस्तों दूसरी सावधानी कि आपको मैच के प्रारंभ होने से पहले ये कमेंट कर कर जाना है, यानी मैच स्टार्ट होने से पहले आपको ये कमेंट करना है। और तीसरी सावधानी, दोस्तों आपको कमेंट करने के बाद किसी प्रकार का एडिट नहीं करना है। यदि आप एडिट करते हैं तो वहाँ पर मेंशन हो जाता है कि आपने जो मैसेज किया है वो एडिट किया हुआ है। तो दोस्तों बस छोटी-छोटी सावधानियाँ हैं, अब जाइए आराम से आंसर कर दीजिए और पाँच हज़ार रुपये के आप विजेता बन जाइए। और दोस्तों साथ ही साथ यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना <clears throat> ना भूलें। दोस्तों अब बात करें यदि ऑलराउंडर्स के बारे में तो यहाँ पर आपको पहला नाम, काफ़ी बड़ा नाम दोस्तों आमिर शरीफ दिख रहे होंगे। टीम के लिए ओपन करने आते हैं इटली के लिए। अब तक इनके द्वारा दोस्तों तेरह मुकाबले खेले जा चुके हैं, तीन सौ पचहत्तर रन इनके बल्ले से निकल चुके हैं, इनमें अस्सी रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। वहीं तेरह मुकाबलों में इक्कीस ओवर फेंकने के साथ ही सत्रह विकेट ये टीम के लिए निकाल चुके हैं, यानी हेड टू हेड के लिए इससे बड़ा कैप्टन आपको अभी तक नहीं मिलने वाला। और दोस्तों बात करें अपन बलजीत सिंह के बारे में तो बलजीत सिंह ने तीसरे नंबर पर अभी तक बल्लेबाजी की है। तेरह मुकाबलों में दो सौ चौदह रन इनके बल्ले से निकले हैं, बासठ रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। वहीं तेरह मुकाबलों में अट्ठारह ओवर फेंकने के साथ ही नौ विकेट ये निकाल कर टीम के लिए दे चुके हैं, यानी कि दोस्तों आपके लिए दोनों ही प्लेयर काफ़ी शानदार रहने वाले हैं। दोस्तों क्रेडिट भी इनके काफ़ी अच्छे हैं। इसके अलावा बात करें रवि पॉल के बारे में तो दोस्तों बात करें रवि पॉल ने सात मैचों में ग्यारह विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। सात मैचों में दोस्तों तेरह ओवर फेंक कर ग्यारह विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। बल्लेबाजी में इनके बल्ले से अभी तक टोटल ही तीन रन निकले हैं सात मुकाबलों में, यानी बल्लेबाजी को आप बिल्कुल छोड़ दीजिए, सिर्फ बॉलिंग परफॉर्मेंस के दम पर यदि आप इन्हें टीम में लेते हैं तो दोस्तों सात मैचों में तेरह ओवर फेंक कर ये ग्यारह विकेट निकाल चुके हैं। इसके बाद हम बात कर रहे हैं कुलदीप लाल के बारे में। अस्सी परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है, टीम के लिए ओपन करने ये प्लेयर आता है। बारह मुकाबलों में एक सौ सत्रह रन बनाने के साथ ही छियालीस रन इनका सर्वश्रेष्ठ है। और बात करें बारह मुकाबलों में इक्कीस ओवर फेंकने के साथ बारह विकेट ये टीम के लिए निकाल चुके हैं, यानी पर मैच में आपको एक विकेट कंफर्म ये देने वाले होते हैं। इसके अलावा अब बात कर रहे हैं दोस्तों पॉल के, दोस्तों बात करें पॉल हैंसरी के बारे में तो तीन परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है क्योंकि आठवें नंबर पर ये बैटिंग करने आते हैं। लेकिन बात करें अपने नौ मुकाबलों के तेरह ओवर ये फेंक चुके हैं और छः विकेट यहाँ से निकाल चुके हैं और रन दोस्तों मात्र इक्कीस ही इनके बल्ले से अभी तक निकले हैं। इसके अलावा बात करें आतिफ महमूद के बारे में दोस्तों पंचान पैंसठ परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है। दोस्तों आप एक बात ध्यान दीजिएगा, बल्लेबाजी में कोई भी रन इनके बल्ले से नहीं है। दस ओवर में मात्र दस मैचों में मात्र तेईस रन इनके बल्ले से निकले हैं। लेकिन बात करें बॉलिंग डिपार्टमेंट में तो अट्ठारह ओवर फेंक कर दस विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं, यानी आप यदि बॉलिंग परफॉर्मेंस के हिसाब से इन्हें टीम में रख रहे हैं तो आप आसानी से ट्राई कर सकते हैं। वहीं अगर बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें दोस्तों जसप्रीत सिंह काफ़ी बड़ा नाम है, लेकिन पिछले जो चैंपियंस लीग के दो मुकाबले हुए उनमें दोस्तों इन्हें कोई भी विकेट नहीं मिला, इनका विकेट का कॉलम बिल्कुल खाली गया।
लेकिन बात करें इन दो मुकाबलों को जोड़ने के बाद भी 10 मुकाबले इन्होंने खेले हैं और 17 ओवर फेंके हैं। यहाँ पर दोस्तों 13 विकेट ये निकाल चुके हैं। आपके लिए ये प्लेयर शानदार रहने वाला है। लेकिन बात करें पिछले मुकाबले दोनों में दोस्तों यानी कल का दिन इनका काफ़ी ख़राब गया था। वहीं अगर बात करें मोहम्मद इमरान के बारे में, चौंसठ परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। दोस्तों बात करें ना बल्लेबाजी में, ये एक बार दोस्तों ओपनिंग आए थे, मतलब जो लीग स्टेज के आठ मुकाबले थे ना, उनमें अंतिम सेकंड लास्ट यानी सातवें मुकाबले में टीम ने इनसे ओपन कराया, उसमें 45 रन इन्होंने ठोक दिए थे। हालांकि उसके पहले इनको ऊपर कभी नहीं उतारा, आठ से लेकर नवे और दसवें नंबर पर इनकी बैटिंग आती है। तो बल्लेबाजी में तो कोई खास परफॉर्मेंस अपन नहीं कह सकते, उस पारी को छोड़ दें तो। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो 22 ओवर ये 12 मैचों में फेंक चुके हैं और 5 विकेट ही इनको मिले हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों हैदर के बारे में, यहाँ पर हैदर ने 11 मुकाबले खेले हैं, 19 ओवर फेंकने के साथ 13 विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं और पिछले दो मुकाबलों में 3 विकेट ये निकाल चुके हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें यहाँ पर जोरावर सिंह के बारे में, तो जोरावर सिंह दोस्तों 20 परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है और छः मुकाबलों में 10 ओवर फेंकने के बाद 5 विकेट निकाल कर टीम के लिए ये दे चुके हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें अपन जनाकर बास के बारे में, तो दोस्तों जनाकर बास 25 परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है, पाँच मुकाबलों में 10 ओवर ये फेंक चुके हैं और दो विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। दोस्तों इसके अलावा राजा अदील के बारे में कोई बात करने से मतलब नहीं है, क्योंकि दोस्तों सात मुकाबलों में 10 ओवर फेंकने के साथ ही तीन विकेट ही मात्र इनको मिले हैं। और रवि पांचाल, दोस्तों रवि पांचाल पाँच परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है, तीन मैचों में पाँच ओवर फेंके हैं, विकेट इनको कोई भी नहीं मिला है। जो आपको ये पॉइंट दिखाई दे रहे हैं ये फील्डिंग के पॉइंट हैं। तो दोस्तों तीन बॉलर आप आसानी से सेलेक्ट कर सकते हो, चार ऑलराउंडर बहुत ही प्यार से सेलेक्ट होंगे। और इसके अलावा दोस्तों बात करें तो बल्लेबाजी में भी तीन और एक विकेट कीपर के साथ आप शानदार हेड टू हेड और स्मॉल लीग की टीम यहाँ से तैयार कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारा analysis कैसा लगा दोस्तों ये आप कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं अपन अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।